नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी गुड न्यूज़ है क्योंकि airport में आ चुकी है नई वैकेंसी। जी हां दोस्तों, इस साल 2024 की ये नई वैकेंसी है जो कि airport की तरफ से जारी की गई है। मतलब कि ये जो वैकेंसी है Air India Air Transport Services Limited की तरफ से निकाली गई है, जो कि airport की नई भर्ती है। दोस्तों ये जो भर्ती है बिल्कुल सीधी भर्ती है। सीधी भर्ती इसलिए है क्योंकि यहाँ पर आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होने वाली है। तो अगर आप भी बिना एग्जाम के airport में नौकरी पाना चाहते हैं तो इस वैकेंसी के लिए आज ही अप्लाई कीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको बता दें कि जो जॉब है airport की, ये ऑल ओवर इंडिया की जॉब है। तो आप किसी भी इंडिया के स्टेट या डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं तो आप सभी कैंडिडेट्स जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ क्लास पास से लेकर के ट्वेल्थ पास और ग्रेजुएट पास सभी के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है airport की तरफ से। तो इसकी अप्लाई कैसे करने हैं, सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होगा, कौन कौन से कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं और आवेदन कब से कब तक चलेंगे, ये सारी जानकारी आपको देंगे। बस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और आगे बढ़े उससे पहले वीडियो को लाइक करिएगा, लाइक करने में कंजूसी मत कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को आज ही सब्सक्राइब कीजिएगा। रोजाना Government Job की जानकारी आपको यहाँ पर दी जाती है और घंटी का बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे airport सीधी भर्ती 2024 के बारे में, जिसका नया ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है नई भर्ती का। दोस्तों ये जो वैकेंसी है ऑल इंडिया की जॉब है, फ्रेशर कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है किसी भी सेक्टर का, तब भी आप एज अ फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। मेल फीमेल यानी कि लड़कों के साथ साथ लड़कियां भी अप्लाई कर सकती हैं। बिल्कुल सीधी भर्ती है। सैलरी आपको जो मिल रही है बत्तीस हजार रुपये पर मंथ मिल रही है, जो कि काफी अच्छी सैलरी है। तो चलिए डिटेल्स में आपको जानकारी देते हैं। इवन आपको ये भी बताएंगे आपको अप्लाई कैसे करना है इस वैकेंसी के लिए सीधा ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू। सो फ्रेंड्स, हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है रोजगार विद नवीन डॉट कॉम। यहाँ पर आपको सबसे पहले नई Government Job की जानकारी दी जाती है। आप चाहें तो दोस्तों इसे गूगल में भी टाइप करके सर्च कर सकते हैं। जैसे ही आप गूगल में सर्च करेंगे आप सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको दिखा देते हैं Air India की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है और यहाँ पर ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म। ठीक है, यहाँ पर आपको एड्रेस भी दिया गया है, आपको इन एड्रेस पर फॉर्म भर के सबमिट करना होगा। कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने हैं और कब आपको सबमिट करना है वो भी हम आपको क्लियरली बताने वाले हैं। तो चलिए बाकी पूरी जानकारी आपको वेबसाइट के थ्रू देते हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है और आज हम बात करेंगे Air India Air Transport Services Limited की नई रिक्रूटमेंट के बारे में, जो कि इस साल 2024 की नई वैकेंसी है। फ्रेंड्स यहाँ पर जो वैकेंसी निकाली गई है मल्टीपल जॉब से आप देख सकते हैं, ड्यूटी ऑफिसर की पोस्ट है, जूनियर ऑफिसर की है, कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव की वैकेंसी है और रैम सर्विस एग्जीक्यूटिव की है, utility agent cum ramp driver की पोस्ट है और हैंडीमैन की पोस्ट है। मल्टीपल जॉब से सिक्स टाइप्स ऑफ वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी जो है 89 है और इसमें अप्लाई करने का जो मोड रहेगा वो वॉक इन इंटरव्यू के थ्रू रहेगा, यानी कि आपको ना तो ऑनलाइन अप्लाई करना है ना ही ऑफलाइन अप्लाई करना है। सीधा आपको इंटरव्यू के समय जाना है और इस एप्लीकेशन फॉर्म को डॉक्यूमेंट के साथ में सबमिट करना होगा बताए हुए डेट और एड्रेस पर। ठीक है, ये जो जॉब है ऑल इंडिया की जॉब है, मेल फीमेल सभी अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन का जो प्रोसेस होने वाला है उसमें फिजिकली आपका टेस्ट होगा हैंडीमैन के पोस्ट के लिए, बाकी आपका इंटरव्यू होगा। और सैलरी सत्रह हज़ार से लेकर के लगभग बत्तीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको मिल रही है। एज लिमिट जो है अठारह से तैंतीस साल है और एज का रिलैक्सेशन भी आपको मिलेगा अगर आप रिजर्व कैंडिडेट से तो। एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए केवल पाँच सौ रुपये, जिसका पेमेंट आपको डीडी डीडी यानी कि डिमांड ड्राफ्ट के द्वारा करना है। बाकी एससी एसटी के लिए बिल्कुल फ्री है। क्वालिफिकेशन में मैंने आपको शुरुआत में बताया, दसवीं पास, आईटीआई, बारहवीं पास, डिप्लोमा डिग्री पास सभी के लिए भर्ती है। दोस्तों आपको बता दें कि इसका सीधा आपका इंटरव्यू होने वाला है और इंटरव्यू की डेट यहाँ पर मेंशन कर रखी है। 27 दिसंबर से 30 दिसंबर तक आपके इंटरव्यू चलेंगे। कौन कौन सी पोस्ट है और अहमदाबाद का यहाँ पर लोकेशन है, आप देख सकते हैं अहमदाबाद का पूरा एड्रेस यहाँ पर दिया गया है, इसे आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। और नीचे आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया है जिसको आपको इंटरव्यू के समय लेके जाना होगा बताए हुए एड्रेस पर और डेट और टाइम पर, ठीक है। और आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उस डेट पर आपको जाना होगा, टाइम पर जाना होगा इस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में। और जो भी डॉक्यूमेंट्स है आपके, जैसा कि आपकी मार्कशीट क्या है, address proof, ID proof, age proof, ये सभी आपको डॉक्यूमेंट्स लेके जाने होंगे। फोटोकॉपी आपको सबमिट करनी होगी, ओरिजिनल भी लेके जाने हैं लेकिन वापस आपको लेके आने, क्रॉस चेक के लिए लेके जाने हैं, ठीक है। और इसको भर करके आपके इंटरव्यू के समय सबमिट करना होगा। तो कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.